हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका स्टडी 1.2 में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि दर्जन वाले सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं। तो वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि दर्जन वाले सवाल को सॉल्व कैसे किया जाता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर पहला सवाल है, एक दर्जन केला का मूल्य साठ रुपया है तो सात केला का मूल्य कितना होगा? दोस्तों, इसमें बोला गया है कि एक दर्जन केला का दाम साठ रुपया है तो सात केला का मूल्य कितना होगा? आप सबको पता होगा कि एक दर्जन में कितना केला होता है तो एक दर्जन में बारह केले होते हैं। एक दर्जन में टोटल बारह केले होते हैं। इसमें बोला गया कि एक दर्जन का दाम दे रखा है साठ रुपया, यानी बारह केले का दाम दे रखा है, बारह केले का दाम दे रखा है साठ रुपया। पूछा गया सात केला का दाम कितना होगा, तो सबसे पहले हम एक केला का दाम निकालेंगे। जब हमें एक केला का दाम निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, भाग करते हैं। तो साठ को बारह से भाग करेंगे तो बारह के टेबल में साठ पाँच बार में आता है, तो बारह पंचे साठ। तो एक केला का दाम आ गया पाँच रुपया। पूछा कितना केला का है, सात केला का दाम पूछा है। तो आपको क्या करना है, एक केले का जो दाम आया पाँच रुपया, उसको सात से गुना कर देना है। तो पाँच सत्ते पैंतीस रुपया। तो सात केला का दाम कितना आ गया, पैंतीस रुपया आ गया। दोस्तों, दूसरा सवाल है, पाँच दर्जन खिलौने का दाम एक सौ पचास रुपया है तो आधा दर्जन खिलौने का दाम कितना होगा? दोस्तों, इसमें बोला है कि पाँच दर्जन पाँच दर्जन खिलौने का दाम एक सौ पचास रुपया है। तो सबसे पहले एक दर्जन का निकालेंगे, तो एक दर्जन खिलौने का दाम कितना आ जाएगा, एक सौ पचास को पाँच से भाग कर देंगे, ये आ जाएगा तीस रुपया। तो एक दर्जन खिलौने का दाम आ गया तीस रुपया। पूछा है आधा दर्जन, आधा दर्जन यानी छः खिलौने का दाम। तो एक दर्जन खिलौने का दाम है तीस रुपये, यानी बारह खिलौने का दाम है, बारह खिलौने का दाम तीस रुपये। तो आधा दर्जन बोले, आधा दर्जन में होता है छः खिलौने, तो छः खिलौने का दाम कितना आ जाएगा, तीस का आधा। तो तीस का आधा कितना होता है, पंद्रह रुपया। तो आधा दर्जन खिलौने का दाम यानी छः खिलौने का दाम कितना आ गया, पंद्रह रुपया आ गया। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि दर्जन वाले सवाल को कैसे सॉल्व किया जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। धन्यवाद।